नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक लगातार बिहार की शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए हर एक दिन नए नए फरमान जारी कर रहे हैं। वहीं आपको बताते चले कि के के पाठक ने शिक्षा विभाग को सुधारने के लिए जहां एक तरफ बिहार के हर शिक्षक को ये साफ-साफ आदेश दे दिया है कि वो स्कूल में पूरे डिसिप्लिन की तरह आएंगे, खड़े होकर बच्चों को पढ़ाएंगे, साथ ही साथ टाइम पर आना और टाइम पर जाना होगा, बेवजह छुट्टी नहीं लेना होगा। और अगर वो छुट्टी लेते हैं तो किन कारणों के वजह से छुट्टी ले रहे हैं वो अपने लेटर में लिखकर अपने हेडमास्टर यानी कि प्रिंसिपल को देंगे। तो वहीं आपको बता दें चलें कि के के पाठक ने एक और नया फरमान जारी कर दिया है। क्या के के पाठक ने अब शिक्षा विभाग के लिए नया फरमान जारी किया है, चलिए आपको हम बताते हैं। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने में लगे हुए हैं। एक तरफ से व्यवस्था में सुधार का बीड़ा उठा लिया है। खास बात तो ये है कि इन्हें सफलता मिल भी रही है। उन्होंने हाल में स्कूल की व्यवस्था को ठीक करने का बारी-बारी डीएम और डीईओ को चार सूत्र जारी किए थे। अब इस पर अमल में लाने की दिशा में कदम भी उठाने को कहा था। पाठक ने डीएम और डीडीसी को एक बार फिर उन चारों सूत्रों से अवगत कराया है और अब एक सितंबर से धरातल पर लागू करने के लिए रणनीति बनाने को कहा है। अब अपर मुख्य सचिव ने पत्र में कहा है कि एक जुलाई से स्कूल पर लगातार अनुश्रवण किया जाएगा। इससे जहां भी स्कूल में बच्चों की संख्या में तेजी से इजाफा हुआ तो दूसरी ओर स्कूलों में समस्या और कई कमियां जो हैं वो सामने आएंगी, जिसके निदान के लिए विभाग के स्तर से नई कदम उठाए गए हैं। मुख्य रूप से चार कदम उठाए गए हैं। इन चार सूत्री कार्यों पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। उन्होंने डीएम और डीडीसी से व्यक्तिगत हस्तक्षेप पर चार सूत्री कार्यों की गंभीरता से लेने को कहा है, ताकि एक सितंबर से स्कूल उस धरातल पर उतर जा सके। इसके लिए डीईओ के साथ बैठक करने का भी उन्होंने आग्रह किया है। जारी पत्र में के के पाठक ने विभाग के स्तर से उठाए गए चार कदमों की जानकारी डीएम और डीडीसी को दी है। बताया गया है कि पहला कदम प्रीफैब स्ट्रक्चर का निर्माण करना, बच्चों की संख्या बढ़ने से उन्हें बरामद पर बैठने को ना पड़े, उन्हें बैठने की जगह मिल सके। कुछ स्कूलों में दो पाली में पढ़ाई हो रही है, इसके लिए पदाधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिया जा चुका है। दूसरा कदम है अध्यापकों की कमी को पूरा करना। बीपीएससी इस कमी को पूरा करने में लगा है, हालांकि इसमें अभी थोड़े वक्त लग सकते हैं। अध्यापकों की कमी पूरा करने पर अपर मुख्य सचिव ने यहाँ तक कि यहाँ तक कि आउटसोर्सिंग एजेंसियों के माध्यम से अध्यापकों की व्यवस्था करने का आग्रह किया है। तीसरा कदम है स्कूल परिसर, फर्नीचर, शौचालय की सफाई। जहां एक तरफ के के पाठक ने साफ साफ कह दिया है शौचालय यहाँ पर बिल्कुल साफ नहीं रहते हैं, उनकी सफाई होनी चाहिए। चौथी जो कदम है वो है दस हजार स्कूल में लैब को संचालित करना। जहां एक तरफ के के पाठक ने कह दिया है कि दस हजार स्कूल में कंप्यूटर लगाए जाएं और इन कंप्यूटर की रक्षा करने के लिए सुरक्षा कर्मियों को भी तैनात रखा जाए। तो आपने देखा क्या कुछ कहना है के के पाठक का, किन चार कदमों को उन्होंने आगे बढ़ाते हुए कहा है कि शिक्षा विभाग को अगर बेहतर बनाना है तो इन चार चीजों पर आपको विशेष ध्यान देनी होगी। जहां एक तरफ स्कूल में बच्चे अगर कम आ रहे हैं तो किन कारण की वजह से वो कम आ रहे हैं, इसका आप खुद जाकर पता लगाइए। अगर बच्चे स्कूल में आ रहे हैं तो उनको अगर बैठने की जगह नहीं है तो टेबल चेयर का बंदोबस्त किया जाए। साथ ही साथ बहुत से जगह में बच्चे हैं लेकिन वहाँ पर टीचर्स नहीं है पढ़ाने के लिए, तो ऐसे में टीचर्स लेकर आएं। साथ ही साथ चौथी जो कदम है उसमें साफ-साफ कह दिया गया है कि अगर शौचालय सही नहीं रहा तो इस पर भी देखा जाए और दस हज़ार स्कूल में कंप्यूटर लैब बनाए जाएं, वहां पर कंप्यूटर उपलब्ध कराया जाए ताकि बच्चे न्यू टेक्नोलॉजी से अवगत हों और उनका विकास जल्दी से बढ़े। फिलहाल कल इस खबर मत नहीं, अनेक खबरों के लिए देखते रहें News4Nation.